नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबको B N CLASS में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे नोमेनक्लेचर ऑफ Carbon कंपाउंड्स। तो Carbon Compound का नोमेनक्लेचर करते समय हमको क्या-क्या चीज़ को ध्यान रखना पड़ता है वो सारा चीज़ बात करूंगा। वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। सो, जब भी हम Carbon Compound का नोमेनक्लेचर करते हैं, उसका नेमिंग करते हैं, तो हमको क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखना है। तो पहला चीज़ है identify the number of carbon atoms. तो कार्बन एटम्स कितना है वो नंबर को हमको आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। एक दो तीन चार कितना कार्बन है, चेन में कितना कार्बन है उसको हमको याद रखना है। अगर कार्बन एटम्स वन होता है तो हमको उसको बोलेंगे methane, ठीक है। कार्बन एटम अगर चेन में टू है तो उसको बोलेंगे ethane, अगर थ्री है तो propene बोलेंगे, फोर है तो ब्यूटेन बोलेंगे, ठीक है। थ्री है तो propene, फोर तो ब्यूटेन। तो उस तरह से कार्बन कितना है उसके हिसाब से meth, eth, prop, but, pent, hex, इस तरह से स्टार्ट होता है, ठीक है। पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि कार्बन कितना टू है। दूसरा पॉइंट है name of the functional group can be given either a prefix और सुफिक्स। देखिए functional group होता है, functional group को हम प्रीफिक्स पहले भी लिख सकते हैं और सुफिक्स में भी उसको लिख सकते हैं। If the functional group is use as a suffix, suffix मतलब बाद में, ओके, फार्मूला के बाद में, that means naming के बाद में लास्ट में जो लगता है उसको हम बोलते हैं सुफिक्स। ओके, सुफिक्स लगता है तो हाइड्रोकार्बन का जो ई है, ई है मतलब जैसे, जैसे हम methane लिख रहे थे, methane का लास्ट में जो ई था, इसको ये जो ई को हटा के हम उस functional group का लगा देते हैं, सुफिक्स कर देते हैं, ठीक है। याद रखना है जब भी functional group, कोई भी functional group आता है तो लास्ट का जो ई है उसको हटा देना है और उसका functional group का सुफिक्स को लिखना है, ठीक है। फिर तीसरा point, the carbon atoms are number from side of functional group. Functional group जिस साइड में लगा हुआ है उसी साइड से हमको नेमिंग करना है, एक दो तीन जो कार्बन का नेमिंग होता है उस टाइप से हमको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे functional group, ओके, यहाँ तो functional group लिखा हुआ है, यहाँ पे प्रीफिक्स या सुफिक्स लिखा हुआ है। फिर एग्जाम्पल को भी देखेंगे, ठीक, वन बाय वन करके हम जाते हैं। तो सबसे पहला वाला functional group है हेलोजन। हेलोजन मतलब जो ग्रुप 17 का जो एलिमेंट है उसको हम हेलोजन बोलते हैं। इसमें क्या क्या आ जाता है, ग्रुप 17 में क्या आ जाएगा, क्लोरीन आ जाएगा, फ्लोरीन आ जाएगा, ब्रोमीन आ जाएगा, है ना, क्लोरीन, फ्लोरीन, ठीक है, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब आ जाएंगे इसमें। सो, जब भी कोई भी Carbon Compound में हेलोजन ग्रुप रहता है, that means chlorine, fluorine, bromine, iodine, ये सब रहता है, तो उसमें प्रीफिक्स लगता है, सुफिक्स नहीं लगेगा। प्रीफिक्स मतलब पहले हम उसको लिखेंगे, ठीक है, पहले हमको लिखना है, प्रीफिक्स यूज करना है, यहाँ पे सुफिक्स नहीं फार्मूला के बाद में। तो एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए C H three, C H two, C H two, C L है, ओके, सी एल, यहाँ पे कौन सा ग्रुप आ गया, यहाँ पे हेलोजन ग्रुप आ गया, एक हेलोजन ग्रुप आ गया। तो इसको हम पहले लिखेंगे, हेलोजन का नाम जो है पहले लिखेंगे, इसलिए यहाँ पे लिखा क्लोरो propene. propene किस लिए, एक दो है ना तीन, तीन कार्बन है यहाँ पे। सो एक कार्बन होने से मीथ होता है, दो कार्बन होने से ईथ होता है, तीन कार्बन होने से प्रोप होता है। ओके, सो यहाँ पे क्या हो गया, क्योंकि हेलोजन पे आया है तो हेलोजन को पहले लिखेंगे, क्लोरोप्रोपेन हो गया, ये एक क्लोरोप्रोपेन हो गया। उसी तरह से अगर हमारे पास अल्कोहल आता है, अल्कोहल आता है, अल्कोहल मतलब उसका functional group होता है ओ एच, उसका functional group क्या होता है ओ एच।
ओके, फार्मूला हम लिखेंगे तो ओ एच होता है। अगर कोई भी Carbon Compound में ओ एच आपको दिखेगा, that means functional group alcohol है, तो उसको सुफिक्स यूज करेंगे, लास्ट में ओ एल आ जाएगा। लास्ट में फार्मूला के लास्ट में क्या आ जाएगा, ओ एल आ जाएगा। देखते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल पे। ओके, तो पहला चीज़ तो एक दो तीन कार्बन है तो इसका प्रॉप हो जाएगा, तीन कार्बन है तो प्रॉप, और लास्ट में क्या है, यहाँ पे ओ एच लगा हुआ है। ओ एच का मतलब क्या, मैंने क्या बोला, ओ एच functional group किसका है, अल्कोहल का है, तो इसको लास्ट में ऑल लगना है। तो यहाँ पे propene होना चाहिए था, है ना, propene हट होना चाहिए था, ई को हटा के, यहाँ पे मैंने पहले सेकंड रूल में क्या बताया था, उसका जब सुफिक्स लगता है तो लास्ट का ई को हटा के हमको उसका functional group का नेम लिखना है। ओके, फंक्शनल, functional group क्या है, अल्कोहल का ओ एच है, इसका सुफिक्स क्या यूज करेंगे, ओ एच यूज करेंगे। तो ओ एच कहाँ यूज करेंगे, लास्ट का जो ई को हटा देंगे और ओ एच लगा देंगे, तो इसका हो गया प्रोपानॉल। इसका नाम क्या हो गया, propanol, eth meth prop. Okay, तीन कार्बन है इसलिए प्रॉप हो गया, ओ एच ग्रुप है तो ओ एल आ गया, तो प्रोपानॉल हो गया ये। उस तरह से एल्डिहाइड का अगर हम बात करेंगे, एल्डिहाइड का फंक्शन, functional group होता है सी एच ओ। ओके, अगर आपको एल्डिहाइड कहीं पे दिखाई दिया, that mean C H O दिखाई दिया, तो हम इसको एल्डिहाइड बोलते हैं। एल्डिहाइड का सुफिक्स क्या यूज किया था, लास्ट में ए एल यूज किया जाता है। इसको क्या यूज करते हैं हम लोग, ए एल यूज करते हैं। ओके, अब ए एल को कैसे यूज करेंगे, लास्ट का ई को हटा के हमको ए एल लगा देना है। अब यहाँ देखते हैं एग्जाम्पल पे, सी एस, यहाँ पे C H three, C H two, C H two, C H O, last में क्या दिख रहा है आपको, सी एच ओ दिख रहा है, ये functional group है, इसका मतलब एल्डिहाइड ग्रुप है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, एक दो तीन कार्बन था तो ब्यूटेन होना चाहिए था, ब्यूटेन के जगह में लास्ट का ई को हटा के हमने क्या लगा दिया, ए एल लगा दिया। लास्ट का जो ई को हटा के हमने क्या लगा दिया, ए एल लगा दिया, तो इसका होगा बुटानेल। क्या हो जाएगा इसका नाम, बुटानेल हो गया इसका नाम। तो इस तरह से हमको नेमिंग करना होता है, ठीक है। फिर हम देखेंगे कीटोन को। ओके, यहाँ पे क्या है, कीटोन। कीटोन का functional group होता है सी ओ। कीटोन का functional group क्या होता है, सी ओ। अगर कीटोन कहीं पे आ गया तो आपको उसको सुफिक्स में यूज करना है वन। ओके, आ, इसको क्या यूज करना है, सुफिक्स में वन यूज करना है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में क्या है, एक दो तीन कार्बन है, यहाँ पे चार कार्बन भी दिख रहा है। ओके, कितना कार्बन दिख रहा है, चार कार्बन दिख रहा है। ओके, सो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार कार्बन है, तो इसको हम क्या नेमिंग करेंगे, चार कार्बन होने से ईथ मीथ प्रोप ब्यूट, है ना, ब्यूटेन होना चाहिए था। तो लास्ट में, लेकिन यहाँ पे क्या functional group आया है, सी ओ functional group आया है, तो वन लगेगा लास्ट में, ई को हटा दीजिए और वन को लगा दीजिए, तो इसका क्या होगा, बुटानॉन हो जाएगा। इसका नाम क्या हो जाएगा, बुटानॉन। दैट मीन्स लास्ट में वन आया है। ओके, लास्ट में वन आया है, किसको हटा के वन आया है, ई को हटा दिया और वन आ गया, ये हो गया कीटोन। अगर कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया तो क्या करेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड मतलब क्या होता है, सी ओ ओ एच को हम बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। ओके, अगर कहीं पे भी सी ओ ओ एच आ जाए तो ये होता है कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। तो इसको सुफिक्स क्या यूज कर जा, करते हैं हम लोग, ओइक एसिड यूज करते हैं। सुफिक्स में लास्ट में ओइक एसिड आया, इसका मतलब क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में बात कर रहे हैं, ओइक एसिड आ जाता है, सी ओ ओ एच में ओइक एसिड आ गया। सो यहाँ पे भी देखते हैं ओइक एसिड आएगा, तो यहाँ पे देखिए C H C H three C H two C O O H, okay. यहाँ पे ये पूरा का पूरा functional group है, ये पूरा का पूरा functional group यहाँ पे आपको दिखाया गया है। तो ये functional group कैसे है, सी ओ ओ एच लगाया हुआ है। तो यहाँ पे ईथ मीथ प्रोप कितना है, कार्बन है एक दो तीन कार्बन है, तीन कार्बन होने से प्रोपेन होना चाहिए था। सो लास्ट का ई को हटा दीजिए, ई को हटा के क्या किया है, प्रोपेन का जो ई को हटा के हमने ओइक एसिड जोड़ दिया, यहाँ से जोड़ा है। देखिए यहाँ का P R O P A N E होना चाहिए था, ई को हटा के ओइक एसिड जोड़ दिया है, ठीक है। सो ये हो गया propanoic acid. So carboxylic acid आ गया तो लास्ट में ओइक एसिड आ जाएगा, ओइक एसिड लिखेंगे हम उसको, और फंक्शनल उसका फॉर्मूला क्या बोला मैंने, सी ओ ओ एच, ठीक है। उसके बाद डबल बॉन्ड, अगर Carbon Compound में कहीं पे भी डबल बॉन्ड आ जाता है तो उसका सुफिक्स में हम लोग लास्ट में ई एन ई जोड़ देते हैं, ई एन ई, ठीक है, इस तरह से ई एन ई जोड़ देते हैं लास्ट में। सो ई एन ई जोड़ने, यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक है C H three C double bond, यहाँ पे डबल बॉन्ड है और यहाँ पे सी है। पहले तो देखिए कितना कार्बन है, एक दो तीन कार्बन है, कितना कार्बन है, तीन कार्बन है। तो इसका नाम होना चाहिए प्रोपेन होना चाहिए था, ठीक है। तो प्रोपेन नहीं होके लास्ट में हम क्या जोड़ रहे हैं, ई एन ई जोड़ रहे हैं, ठीक है ना, propene हो गया, ओके, propene, इसको हम क्या बोलेंगे, propene, ई एन ई आ गया डबल बॉन्ड, ठीक है ना, ई एन ई आ गया। यहाँ पे ई को हटाने वाला बात नहीं है, हम यहाँ का लास्ट को हम ई एन ई कर देते हैं, प्रोपेन, डबल बॉन्ड होने से propene हो गया, ठीक है। अगर ट्रिपल बॉन्ड होता है कार्बन, देखिए, और ये बॉन्डिंग जो है हमेशा कार्बन कार्बन का बॉन्डिंग का बात कर रहे हैं, कार्बन या दूसरे के साथ में, सपोज मान लीजिए यहाँ पे सी है और यहाँ डबल बॉन्ड ओ दे दिया, तो इसको हम डबल बॉन्ड नहीं काउंट करेंगे, दैट मीन्स कार्बन कार्बन के बीच का डबल डबल बॉन्ड क्या ही बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, इसको हम नहीं हिसाब करेंगे, इसको हम इस टाइप का फॉर्मूला में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड था, तो ये डबल बॉन्ड कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में है, तो जब भी कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा तब ई एन ई लगेगा, ठीक है ना। उसके बाद ये ट्रिपल बॉन्ड में क्या हो गया, ट्रिपल बॉन्ड में हम लगाएंगे वाई एन ई, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड में हम क्या लगाएंगे, Y N E, Y N E. तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन कार्बन है हमारे पास में, तीन कार्बन हो गया तो प्रोपेन हो गया, प्रोपेन, और ट्रिपल बॉन्ड हो गया तो प्रोपाइन हो गया, क्या नाम लिखेंगे, प्रोपाइन लिखेंगे, ट्रिपल बॉन्ड हो गया तो। ये ट्रिपल बॉन्ड जो है कार्बन कार्बन के बीच में होना चाहिए, तो ठीक है, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, तो इस टाइप से हम नोमेनक्लेचर करते हैं, किसका, आ, कार्बन का नोमेनक्लेचर हम इस टाइप से हम करते हैं, ठीक है। दोस्तों आशा करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आया, और जो भी आपको डाउट होगा, जो भी आपको प्रॉब्लम होगा, आप कमेंट सेक्शन में भी लिख के आप पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you for watching, God bless you.